स्ट्राइप कारणाम का दियुग हरो गायत्री महता जिसे अदालत के कटधरे में लाना तो दूर पकड़ना भी नामुम्किन था पर इस नामुम्किन को मुम्किन करने के प्रयास में एक साहसी रिपोर्टर अक्षरा पटेल गायत्री महता का स्टिंग उपरेशन कर उसके काले कारनामों का चिठा दुनिया के सामन लाने ही वाली थी कि इससे पहले उसे रास्ते से हटाने के लिए गायत्री महता ने उसकी कार की ब्रेक्स बेल कराकर एक्सिडेंट करा दिया अक्षरा इस एक्सिडेंट में तो बच गए पर गायत्री महता मौत बनकर उसके पीछे काले साई की तरह पड़ा था हॉस्पिट आज आदालती चोख़त पर थीच लाया जहां उसके गुनाहों का फैसला होने वाला है यॉर अनर अक्षरा पटेल को मारने के लिए हॉस्पिटल में आग लगा कर पूरे 132 लोगों को मारा है गायतरी महता ने इतना होने के बावजूद जिस आरोपी को पच्चतावा नहीं ह उसे बाहर की दुनिया में आजाद छोड़ना बहुत खतरनाक है इसलिए मिस्टर गायतरी महता को मुझरिम घोशित करके इंडियन पीनल कोट की धारा 302 के तहट फांसी की सजा सुनाई जाती है 132 लोगों की जान लेने वाले मुझरिम गायतरी महता को अदालत ने फांसी की सजा सुनाई है अच्छा जो मर्डर करेगा उसे फांसी नहीं तो क्या आसकर अवाड देंगे नो इंट्रेस्ट चानल के लिए इंट्रेस्ट पर पैसा लाकर इंवेस्ट कर रहे हैं तो कोई इंट्रेस्टिंग न्यूज दिखानी चाहिए ना नो इंट्रेस्ट में ऐसेंब्ली में आपस में मार्पीट करेंगे तो क्या इंट्रेश्टिंग होगा ना कि अब फादर का फोन ने उठा रही है गौड फादर को देख भी नहीं रही है बेना सेर उठाय काम कर रही है इसका मतलब को इंट्रस्टिंग आर्टिकल में दिमाग लगा रही है है स्रिष्टा कौन सार्टिकल है बताओ बताओ जल्दी जल्दी एक एक्टर पर आर्टिकल बना रही हूं सर सटेज अर्टेस्ट सबस्क्राइब कर कोई तो पॉरानिक सांगिक लोग साहितिय कहीं किरदार निभाहे वोकिर अमर हो सर अमर हो जाता है नौ इंट्रेस्ट उन पर मौत का खत्रा मंडरा रहा है किया कहा कि करदारों को आमर करने वाला अभी नेता उस पर मौत का खत्रा मंडरा रहा है इंट्रेस्टिंग, बताओ, कौन है वो? उसका नाम दासरी शिवाजी है शिवाजी शार्दा आश्रम चलाता है, जहां अनाद बच्चों का पालन पोशन ही उसकी जीवन का मकसद है वहाँ पर रहे बच्चों को ये कभी महसूस नहीं होता कि वो अनाद है बल्कि वो तो शिवाजी को ही अपना माबाप और आश्रम को अपना घर परिवार मानते हैं शिवाजी सिर्फ आनंद आश्रम ही नहीं, बल्कि और भी कई अनाथ आश्रमों में पैसा बेचकर अनाथों की मदद करता है अबला, वृद और दिव्यांगों की मदद के लिए ना सिर्फ धन बल्कि तन मन भी निचावर कर देने पर वो तयार है मैंने उसके बारे में जानने के लिए उसका बहुत पीछा किया तो मुझे उसके गति विदियों पर कुछ संदे होने लगा कि इन सब नेक कामों के लिए आखिर वो इतना सारा पैसा लाता कहां से ए भागो मत आराम से चलो उठो सीधे नाने जाओ बुथम शर्णम गच्छा में एक जैहिन इससे दो और थोड़ा तो शुक्रिया शुक्रिया फिर सीयार में चाला की दिखाने की कोशिश की तो जैसे ही शेर ने अपना पंजा उठाया तो सीयार दुम दभा के भागा चलो बच्चों अब जाओ सब अपने पेंचा के पर जाकर सोचाओ नमस्कार नमस्कार भाई दे दो एक कटिंग मुझे भी अरे चुपकर कितना रोएगा हां साहब बच्चे को बहुत भूख लगी है कुछ एक बात बड़ी ध्यान से सुन ले अगर इस इलाके में कहीं भी नजर आई तो तेरी है आज़ा बेटा आज़ा अब हमारे लिए भगवान से कमने यह दन्यवाद सर बच्ची बहुत ही किस्मत वाली है बिना किसे दिक्कत के माता-पिता के पास पहुंच गई शिवा जी लापता बच्चों को उनके माता-पिता तक पहुंचा कर तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो पता नहीं भगवान तुम्हें तुम्हारी बिच्ड़ीवी बेटी से कब मिलाएगा गुड मॉर्निंग सर्फ क्या तुम एनाथ हो? नहीं मैं नहीं हूँ, मेरी मा ने मुझे पाला है तुम्हारी मा कौन है? मेरा देश तुम्हारा देश? मेरा देश मेरी देश ने ही मुझे बड़ा किया और डॉक्टर बनाया मैं को समझा नहीं वो मेरी मा मुझे छोड़कर बचपन में ही चल बसी और तुम्हारा फादर? वो तो शराब के लिए मुझे बेच कर चला क्या अमेरिका जाने का तुम्हारा मैकसित क्या है? वो माउथ कैंसर स्टाडीज इंप्रेसिव प्रसाद जिंदगी एक शत्रंज की तरह होती है हम उसे भगवान के साथ खेलते हैं हमारे दाउं पाप पुर्ण्य है और उनके दाउं कर्म फाल है पताने मुझे अपना फल कम मिलेगा हे वीजा कंफर्म हो गया पासपोर्ट लठाया नहीं मतलब वीजा तो मिली जाएगा आफ्टर माइ कॉन्वकेशन आल फ्लाइट यू एस रुक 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 यह रुक सर शिवाजी सर आप जाएए सर सब्सक्राइब तो वीकेंड कड़की चल रही और तुसे छोड़ा है रोक इसे रोक सर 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 आप गवर्नर की कार रोक सकते हैं लेकिन इनकी नहीं कोने यह तिरा निश्तिदार सर मेरी बात मानिये इंसे पंगा लेना ठीक नहीं कुछ नहीं इसके मुह में मीटर लगा सर मीटर लगाएंगे तो आपका मैटर गडबर हो जाएगा बैस मत कर रूल कर सर रूल तो इनको खुदी फॉलो करता है वैसे यह एक महान स्टेज आर्टिस्ट सारे किरदार निभा कर रही है मैटर मत क्रियेट कीजिए चुपकर तू भूप मार मैंने नहीं भी है सर इस बात का फैसला यह मशीन करेगी आप नहीं आई चल निगल जा इससे पहले के मेरा बीप बढ़ी आए चल जा दूसरा वक्रा साम लेला चल जा रुकी है सर जा यहां यहां ही है सर आप भी मीटर में फूंक मारिये आपने चेक किया कि कहीं मैं पीकर तो टू विलर नहीं चला रहा मुझे भी शक है कि कहीं आप पीकर तो अपनी ड्यूटी नहीं बजा रहे है चिल्लाइए मत और फूंक मारिये अब अच्छे बच्चे की तरह मीटर मुँमें डालिये हाँ कि एक तरह रहा हैं प्रसाद ये कैसे हुआ शिवा जी कादर के आद्वियों ने जमीन हडपने के चक्कर में आश्रम बन करवा दिया और हम सब को बहुत मारा मालिक साल की तीन फसले पैदा करते हैं केती बाड़ी के अलावा हमें और कुछ नहीं आता है पीडियों से उसी जमीन के भरों से जी रहे है वालिक उसे हमसे मत चीनिये पीडियों से तुम अकेले ही मजे ले रहो ना अब हमें भी लेने दो पता दस्तकत करेगा या मारेगा करूंगा मालिक आप जहां करेंगी कर दूंगा जब पोलिस या कोई नेता तुम लोगों से अफिशेली ले तो भूमी अधिगरहन और मैं अनफिशेली छीन लूँ तो रावडी जब कोजबियों किसानों से छीनना आई बढ़ता है जह काम भूला हो या अच्छा किसान भाई आप रुकिए भाई नमस्ते भाई नमस्ते एक वक्त था जब किसान के आदर में एक रुपए के सिक्के पर फसल की फोटो छपी थी अब उसी एक रुपए के सिक्के पर अंगूठे की छाप लेकर आप कह रहें किसानों को हम लूटेंगे जो करना है कर लो इसक खेद लोटा दीजेना भाई कौन हरे तू भाई मैंने बताया था ना ये वही नौटंग की बाज है इसी के वज़ा से मैं सस्पेंड हुआ अच्छा तो तू ही है करता क्या है तो नट हूं भाई प्रंग मंच पर अभिने करने वाला ये कभिनेता ये अभिनेता क्या है रे इ लेकिन इज़त करने का नाटक करोंगा अगर आप कहीं दिखाई दिये स्लाव अलेकुम कादर वाई ये बोलकर सिर जुका कर सुमणी में सरक जाओंगा मा कसम तर और इज़त का नाटक नहीं चाहिए वो अंदर से होना चाहिए क्या काम है ये बता एक दम छोटा से मैं शार नहीं तो ये कोई नया नाटक शुरू कर देगा मैं कहता हूं देन तुकल नहीं दूंगा कादर जो करें वो सितलमेट्ट जो कहें वो स्टेटमेंट ये दोनों स्टेट्स मेरे रियल स्टेट है जा के स्टेज पे नाटक कर जा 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 भाई मैंने कल जीजस की बात मानी आग जलाती है, पानी डुबाता है, हवा उडाती है, आस्मान निगलता है और भूमी खा जाती है, यही जीवन देने वाले पंचे तत्वा अगर दूसरा रूप धारन कर ले तो प्रले तांडव आता है, अभी तूने भी वही किया है, वही किया है तुने, सोन ङई मी अछं़ कर ले तुने वाले तके है, तो आपने भी तके, इसकाते है, यही जीविए तके, झालुड़ लग चो का लग कि लग लुग इंट हुड! आッ! झाल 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 आव अंदर चलते हैं हमारे सर मिनिस्टर है उनके जगह जेल जाना बड़े सम्मान की बात होती है सम्माल लेगा न कितनी बार पूछोगे शिवाजी तुम्हारे सर का रूप लेकर एसेमली भी मैनेज कर सकते हैं सोचो मत चलते राओ ठीक है चलो शिवाजी लॉयर को तुमसे मिलना है नाबस्ते अलो बेल मिलने वाली है या नहीं मिलने वाली अगर बेल मिलती तो ये तुमसे मिलने आता ही क्यों कितना मिलेगा जितना सर कहें साव करोड कहे दो नहीं दे सकते ना तो तुम्हारी वाकाद बता दो जी दस लाक पूरे पच्छीस लाक दे देना तो ठीके कल मिलते हैं शार्दा एपी बर्थ दे टू यू तुम्हारा अगला पर्थ दे अपनी बीटिया के साथ सेलिबरेट करेंगे गायतरी ये वाल पेपर पर कॉन है मेरी मा है की बतां पर्थ अवारा अपी बाथ सेलिबरेफ जार्दा पर पर्षा एंगे बादे वारा अवारा अवारा भाते मेरी वारा अवारा अवारा है संभाल करने जाहिए उस पेशन को कुछ होना नहीं चाहिए वरना उसके फामिली वाले मेरी ही तरह अनाथ बनके रह जाएंगे केस के बारे में पूछा तो आउरत की तरह शर्मा क्यों रहे हो क्या करें हरकती कुछ ऐसी किए ओह आजकल गठबंदन के बगार कोई पार्टी टिकती ही कहा है इसलिए दूसरी पार्टी जॉइन करके दारू की पार्टी दे दी दारू थोड़ी ज्यादा हो गई फोश में न मारे सर एक मोर को क्या खा गए ऐसी ब्रेकिंग न्यूस दे रहे हैं जैसे जंगल के सारे मोर को खालिया उन्होंने लेकिन ये बात मीडिया तक पहुंची कैसे ये तो खुद मंतरी जी का ही काम है अपने स्मार्ट फोन पर वीडियो निकाल कर कहते हैं दिलिये मांगे मोर ये मीडिया का काम हां बैसाब मेरी जगह तुम्हे जेल में जाना छोड़ कि कहा हुआ हरे मंत्री जी राश्ट्रिय सिखाय ऊहाँ मन्तरी राश्ट्रिय पक्षी को नहीं पहचानते, स्पोर्ट्स विभाग के मंत्री ऑलिंपिक में हमें कितने पदक मिले यह नहीं जानते, परिवहन मंत्री यह नहीं जानता कि शेहर में कितनी बसे हैं, ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची- करते हैं और फिर हमारी मतद देते हैं अब मंत्री बनने के लिए आम आदमी की सेवा करनी पड़ती है शेखर ऐसे घटिया क्लाइंट मेरे पास मत लाना इतना घमंड है तुम्हें मुझसे ऑपोजिशन वालों ने भी कभी इस तरह से बात करने की हिमत नहीं की अगर आपने उ होगा कि आप इसे अभी मना लीजिए बाद में दोश्मत दीजिएगा क्या पहला रूप दूसरा रूप लगा रखा है चलो हटो अरे सुनो मफलर वाले भाईया अरे चोटी सी बात पर भुशा हो जाएंगे कैसे चलेगा अरे पहले मरी बात तो सुनिये रुकिये आपसे बादा करता हूं अब कभी जिन्दगी में मोर नहीं खाऊंगा मोर छोड़िये कभी मक्षी भी नहीं मारूंगा बस इस बार मुझे बचा लीजिए है एश्वजी उसे संजाते क्यों नहीं जाना कब है बिल्कुल मेरे जैसी आवाज लिकिन शकल हाँ खाया था मोर खाया हिरन खाया चंता का पैसा भी खाया सब खाके हजम कर लिया विपक्स का क्या है वो तो अरोप लगाएगी ना यो रॉनर जज भईया आप ही बताएए आपको दावत में कोई मुर्गी खिला तो आप मुर्गा मांगेंगे अरोपी शंकर राव को चौदा दिन का रिमांड दिया जाता है अच्छा कोट तो मैं आ गया जेल तो बही जाएगा ना तेलिफोन एक्स्चेंज के पास आपका एक्स्चेंज हो जाएगा अच्छा के घच्छाएब अंगे अच्छा एक्सचेंज आपका दिरी खिन को च्छाएब गब्रे êtreę क्या बात है मफर भाई अब तो आपको देख के माना डॉगी भी तुम ही लाएगा थैंक यू नमस्कार शंकर राव जी, have a nice trip, जाएए फोर्मालिटीज पूरी कीजे अच्छे बहरूपिये को पकड़ा है मिनिस्टर साब, इतना perfection है कि मैं ही confused हो गया अरे छोड़िये उसे, guest house पर आज पार्टी रखी है, आजाएए ओके साइर, हाई, सब जेलर शामलाल, जोती हमारे जेल में मंत्री आले, साइब मंत्री जी के लिए special room है, सौरी मंत्री जी, special room में चुए घूम रहे हैं तो आपको नहीं दे पाउंगा, शामलाल, जी साइब, special room में लेके जाओ, साइर, चुए मार के खुद मैंने room साब किय जादा मा तो चल, प्रमोशन नहीं कराऊंगा, ओ जोती, मंत्री जी को गुस्सा आ गया है, नमस्कर शेंग कर रहा हुजी, सुनने में आया है कि आपने मोर खाया है, मैंने तो भगवान का दक्षिना खाया है, फिर भी जेल में बन कर दिया, देवारे देवा, लगता है, इ नहीं दिया, लेकिन मंत्री को स्टेटस दे रहे, बहुत बढ़िया, शाहिद पैट्रोल खत्म हो गया है, सिर्फ चैनल के लिए न्यूज भूणना ही जरूरी नहीं है मैडम, स्कुटी में पैट्रोल भी डलवाना पड़ता है, अरे, हे, मैडम, ये तो मिनिस्टर शंकर र श्रेश्ट्रा से जर्निलिस्ट लिए मेनिस्ट्र शंकर राव बाहर लड़के साथ घूमते करें जोती ही करे मिनिस्टर को कार में बाहर लड़के गूमते करें, मस्त जैल में है, जोती लो उन मोर जोक कर ढूए की मिनिस्टर से मिलना है कोड का पर्मिशन है क्या मिलने से पहले तुम मिनिस्टर को रिप्लेस कर दोगे मेरा इगो हट कर दिया यह सब जलनर शामलाल की इज़त का सवाल है चला माजा पर और वर यह गायतुंडे मंत्री जी मच्चर मार दिखाओ okay सर्ण सॉरी सर इस जेल में मक्खे भी मुझा पूछ के उड़ती है अक्षरा पाटेल सहित 132 लोगों को हॉस्पिटल में जला कर मार देने वाले गायतरी महता के खिलाफ एक लौती चश्मदीद गवाह इस लड़की को भी मौत के घाट उतार कर गायतरी महता अपने खिलाफ एक मात्र सुबूत को हमेशा के लिए खत्म कर देना चाहता है अरे क्या हुआ ऐसे वे दॉटर को बिला जड़ी पूर करो गलत लड़की को घुप दिया लेला जितने चाहिए उतने फोटों इन चौदा दिनों में चौदा बरस का मज़ा आ गया तेरी कसम सच कह रहा हूं वो लड़की ही मेरी फोटों खीच रही थी मैं सुन्दर हूं ना मेरा नाम क्या है शारुख खाट आज के रहे शारुख खान के वारा भूत उतार दूँगी जभी राज राहूर करन अजब कोई पहाज है सब को निकार दूँगी तेरी अंदर से बहुत चल्दी चड़ गई है ने तुझे मेरे गरीबों के शारुख कमिशन काटकर बाकी पैसा आए रहा तैंक यू शिवा जी हमें एक स्कूटी फॉलो कर रहा है कौन ही अब इसी जनलिस्त ने मंत्री पर केस किया था यह लड़की बहुत होशियार है एक बार इसने पीछा शुरू किया तो फिर गय काम से उसका काम है पीछा करना और हमारा काम छुडाना लेफ्ट सिगनल अन करो अबे राइट मेलो तो मिनिस्टर के बदले जेल में ये था शार्दा आश्रम शायद बहुत सारे लेटर्स आया है ने हाँ पसाद हमारी बेटिया का कुछ पता चला 25 साल से तो हम भर मुम्किन कोशिश कर रहे हैं शेवा जी नौर्थ इंडिया के भी सारे ट्रस्ट में हमने पता करवाया नौर्ट आइडेंटिफाइड बस यही रिपोर्ट मिली ठेक है यह पैसे लो और ट्रस्टियों को भीज दो तुम हर महीने पैसे ट्रस्ट में बिजवाते रहते हो इस उम्मीद पे कि इसके जरीए तुम्हारी बेटी तक पैसे पहुंचे या ना पहुंचे लेकिन इस तरह तुम कही अनवार्थ बच्चों की सेवा कर रहे हो भग कहा चली आप मेरे साथ कि अजरी तनाया वायो पुट्रा तुम्हें कुछ नहीं होगा बिटा अंकल आप से कुई मिलना आए हेलो कौन है आप आपका इंटर्व्यू चाहिए मेरा इंटर्व्यू किसलिए चाहिए क्यूंकि आप इतने सारे बच्चों को छत देकर अनात आश्रम चला रहे हैं आपकी महानता दुनिया के सामने आनी चाहिए मैं भी इस आश्रम के अनातों में से ही एक हूँ बस एक कैसे हुए सर सांगेक लोपनेतिक पौरानेक एतिहासिक इतने सारे किरदार निभाई हैं और चौदा दिन तक जो आप जेल में नेता बंद कर रहे हैं उसके लिए तो आपको ऑसकर मिलना चाहिए शायद आप गलत एड्रस पर आईड्रस सही है सर जो आप बोड़ रहे हैं को गलत है गवाही दे दीजिए जेलर मिनिस्टर सब अंदर हो जाएंगे सर तो पर एक नंबर लिख लो 92914-85678 किसका नंबर है यह पागलों के डॉक्टर का क्योंकि तुम पागल हो जाओ इलाज करवाओ येस मैं पागल हूँ अपने प्रोफेशन में कमिटमेंटल हूँ और मैं तुम्हें पकडवा कर रहूंगी अलो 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 एक सला देता हूँ रग माफिया जमीन हथियाने वाले भू माफिया के साथ कितने MLMP घरीबों का हक मार रहे हैं जरा उनकी तहकीकात करके स्टिंग ऑपरेशन करो मुझ जैसे कलाकार की बाइगरफी ब तुमारी या मेरी अरे यार दोनों की लेकिन ये पार्टी पिछली पार्टियों से जादा मजबूत है लोकेशन वाट्साप कर दिया है हॉस्पिटल के पास आकर मिलो प्लीज वो कौन है उसका आगा पीछा कुछ है पहले आओ फिर बताऊंगा यह लड़की तो मेरा पीछ ह। उसे यह हुँ़ कई भीजन हम कर दो कर दो हुँ़ है या हы हुँ Edit हुँ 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 लो कर दो कर दो प्रस्रूती ke एते हैं, shouldcü एंदेपक का उपके हिंग उप bri hesit ऑप अउड खिरा पोरे को एउ सकता पूस से चाप, हिर सी हुच्ते है उपाफिन यह और नियोते है वर वेस। सर, सर ये लोग मॉड़ल्स नहीं हैं मेडिकल स्टूडूदेंट है वो रदी निए रुका, रुका रुका! आखर तुम ने मेरा सपना पूरा कर दिया आई यू हैपी पता नहीं नहीं ओलंपिक में पीवी सिंधु को मोल मेडल मिलने पर कैसा लगा होगा लेकिन रांप पो करने पड़ मैं बहुत खुश हूँ अचली क्या हो गया अचली क्यों के अचली अचली इस बाला से कैसे पीछा छुड़ा हो यार देखो तुम यहां बेठो मैं डॉक्टर से मिलकर आती है गायत्री, हैवी गॉन क्रेजी तुम्हें अंदाजा भी है तुमने क्या किया है इसे लंग्स कैंसर है जिसकी वज़े से इसे घुटन और सांस की प्रॉब्लम होती है इसे भेड़ भाल और सफोकेशन वाली जगह पर ले जाना खत्रे से खाली नहीं है इसे कुछ हो गया तो कौन रिस्पॉंसिबल होगा पता है उसे कभी भी कुछ भी हो सकता है तो उसे बाहर लेकर क्यों गई? मुझे पता है हम उसे बचा नहीं सकते लेकिन कम से कम उसकी इच्छा तो पूरी कर सकते है ना? देखो गयतरी हम कोई भगवान नहीं कि कि किसी के हर इच्छा पूरी कर सके हम डॉक्टर्स हैं वी शुड़ बी ना लिमित्स सॉरी सर्व इस और राइट कौन थे वो लोग बेटी? पता नहीं कौन थे अंकल आजकर लड़कियों का सड़क पर घुमना मुश्किल हो गया है इनके सामने कमजोर मत बनना हिम्मत से ऐसे लोगों का सामना करना मुझे बचाने के लिए थैंक्यू अंकल अरे ये तो मेरा फार्स दी आटो जाओ गड़ा जाओ प्रसाद पर एक लड़की को बचाने के चक्कर में छोटा साथ जगडा हो गया उसका फोन वही पर गिल गया लुटाने से पहले ही वो चली गई वहने से चार्ज पर लगा लगा लिए सुनो अपना फोन दो ना हम थाओ थाओ प्रसाद इस फोन में शार्दा की फोटो है यह फोन मेरी बेटी का है जल्दी आँ शार्था शार्था प्रसाद इस फोन थैंक गॉड आपके पास है फोन थैंक गॉड आपके पास है मतलब सेफ है अगर आज आप नहीं होते तो पता नहीं मेरा क्या होता वंस अगें थैंक यू सो मच अंकल आपको एक बात बतानी थी मैंने मैडिसन कम्प्लीट कर ली कल श्री विद्या निकेतन में मेरा कॉन्वकेशन है आप जरूर आईएगा अंकल उसी वक्त में अपना फोन भी ले लूँगी हां मैं आऊँगा हां मैं जरूर आऊँगा बेटा प्रसाद इस फोटो को देखो शार्दा यह मेरी बेटी का फोन है वो डॉक्टर बन गई है शिवा जी मेरा भगवान से विश्वास उड़ गया था पर अब मानता हूं कि भगवान है यह शेकर फोन कर रहा है नहीं यार उसे कह दे कि मैं ऐसे काम नहीं करूंगा सौधा कैंसल हलो उन्होंने सारे घलत काम करने बंद कर दी है उससे कहो एक करोड मिलेगा एक करोड मिलेगा दस करोड में भी नहीं करूंगा सुन लिया ना सब छोड़ दिया उन्होंने अब फोन मर करना कभी हां जिस बेटी के लिए इतने सार इंतसार किया है, वही मेरी जिंदगी में आने वाली है, अंधेरे में बहुत जी लिया, अब अब उजाला आने वाला है गायत्री हमारे कॉलेज की एक ऐसी मेडिकल स्टूडेंट है, जिसने अपने टैलेंट से अब तक के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ कर हमारे इस कॉलेज का नाम रोशन किया है हम इनके उजवल भविश्य की कामना करते हैं और चाहते हैं कि इस कॉलेज का हर स्टूडेंट गायत्री के पदेचिनों पर चल कर इस देश को मेडिकल साइन्स के खित्र में दुनिया में सबसे अव्वल बनाए अमेरिका में माउथ कैंसर के बारे में रिसर्च करने हमारे कॉलेज से दॉक्टर गायत्री का सेलेक्ट होना बहुत हुशी और गर्व की बात है दॉक्टर गायत्री, आई रिक्वेस्ट यू तो कम उन दॉस्टेज प्लीज गड़ मॉर्निंग तो एव्रीवन आज मैं डॉक्टर बनी हूँ तो सिर्फ और सिर्फ मेरे पापा की वज़े से यह मेरे पापा सबकी जिंदगी में पापा हीरो की तरह होते हैं लेकिन मेरी जिंदगी में वो विलेन है हाँ वो एक विलेन है उन्होंने जो मेरे साथ किया शायद कोई दुश्मन भी ना करता जी हाँ मेरी पैदा होते ही मेरी मा की मौत हो गई मुझे नहीं बता मेरे पापा कैसे दिखते हैं लेकिन ये जरूर पता है कि वो बहुत बुरे इंसान थे शराब ने उन्हें इसकदर हैवान बना दिया था कि वो मेरी बीमार मा को तड़पता हुआ छोड़ गए पता के शब्द का मतलब नहीं जानने वाले मेरे पापा ने शराब के लिए मुझे हजार रुपए में बेच दिया था जो चंद पैसो के लिए अपनी बेटी को बेच दे उसे पिता कहना पिता जैसे शब्द का अपमान होगा जिम्नेदारियों के बोज को उठाने वाले को पिता कहते हैं लेकिन जो अपनी बेटी को बोज समझें उसे क्या करेंगे मैं भगवान से प्रार्थ ना करती हूं कि ऐसा आप कभी किसी को न मिले किसी को भी दें आज मैं अपने पिता की वज़े से अनाथ हूँ इस बात का दुख है मुझे बस यही उम्मीद है कि मुझे अपने उस बात का गिनोना चहरत को भी देखने को ना मिले I hate him अगर मेरी कोई अपने होते तो मैं चार दिवारी के बीच अपने इमोशन को बाट लेती लेकिन मेरा कोई नहीं है इसलिए यह सब आप से कह रही हूँ I'm sorry एक अनात्थ बच्चे का दर्द क्या होता है मुझसे बहतर कौन समझ सकता है अनात्थ होना किसी अभिशाप से कम नहीं है मेरी हर माबाप से गुजारश है कि वो अपने बच्चे को कभी अनात्थ ना छोड़े कभी भी नहीं कि इस दुनिया में मेरे कोई अपने लोग तो नहीं है लेकिन भगवान ने मेरे लिए बहुत सा ऐसे लोग भेज़े हैं और उन्हीं के वज़े से आज मैं डॉक्टर बिन पाई हूं आपका हैसा मैं कभी नहीं भूलूंगी थैंक यू लोग Ukrainian ढई है कि अ ऊड़े हैं मेरे हैं कि यूर्णिया ल veilमfire यूद के अहीं है कि वर्णारी ही खवकी नहीं है हैто है कर दो कर दो कर दो कर दो क meal कि भी था। मुझे बस यही ऑ्मीड़ के मुझे अपने उस माड़ का हुण और tsg कि नौ अँला जेख चाराट को भी जेखने को ना मिले कि एड हैट इंए हाई, कॉम्राट्स, अल्द बेस, थैंक यू बेटी गायत्री येलो बेटी, तुम्हारा फोन आप कौन है? और अंकल कहा है? वो नहीं आ सकता, अब जिन्दगी भर तुम उसकी शकल नहीं देख भाओगी पर क्यूं? क्यूंकि वही तुम्हारे पिता है वो बाप जिससे तुम बेहद नफरत करती हो मैंने ही मानती, पर अगर ये सच है तो उनसे कह दीजे की मैंने ही मानती है बेटी बेटी एक मिनिट बेटी बीमारी जाने बिना किसी का इलाज करना खतरनाक होता है ठीक वैसे ही किसी के बारे में सच जाने बिना उस पर इल्जाम लगना खतरनाक होता है ये लो तुमारी पिताजी की टायरी इसमें तुम्हें उनकी सारी जानकारी मिलेगी समाज से मिलने के बाद पता चला कि मैं अनात हूँ नाट की ये समाज से मिलने के बाद पता चला कि मैं कभी ने था हूँ क्या उहार हो या कोई उत्सव किसी न किसी गाउं से हमारे नाटक के लिए समार हो पर बुलावा आता ही था बिना शब्दों वाली स्वच्छ भाषा मुस्कुराहट की स्वच्छ भाषा से शार्दा मिरी लंबे खंबे बाजो हट बसकर बहुत दुआ यह तुम्हारा दामाद है जो इस पर फूल बर्सा रहे हो कोई राजा माना जाए जो माला पहना रहे हो आर्थियों नहीं लाए यह यह माला मुझे देख मैं भी माला पहन कर अंदर जाओंगा रहने का इंतिजाम कहां किया है य आए यह गदे प्रेशिडेंट की बेटी पर लाइन मार रहा है तुझे गोडी पर नहीं बिठाएंगे बलकि पूरा धो डालेंगे चल अंदर कर दो है यह है अट जो निकलने वाली नहीं यह बस क्या बस निकलने वाली नहीं बस कपकी निकल गई गाउ भी पहुझ गई तुझे यहां क्या कर रहा है कर दो लगता है यह शिवा जी को ग्रीन सिगनल दे रही है रेड कर दूंगा यह चोटियों पर से हाथ अटा प्लास उठा बेटी हमें भी पिलाओगी क्या पड़ रही हो रवेंद्रनाथ ट्यगवर का उपन्यास पड़ रही हूं खाली वक्त में नहीं पूछा बेटी कॉलेज में कॉलेज में क्या पड़ रही हो डिग्री यह साथ भी फेल डिग्री है यहां अपनी आउकात देखे लाइन मारा कर सारी जायदात बेचकर और करचा लेकर तुम लोग नाटक नोटंगी में सारे पैसे बरबाद कर रहे हो घर में जवान बेटी बैठी है उसके बारे में कु को सोचना है सोचने दो ओम नमस्षिवाया ओम नमस्षिवाया अधर्वसर्वमंगला कलाकदंब मंजरी प्रसप्रवाह माधुरी विज्रुम्भना मधूब्रतं मैं चशोचा समस्षिवाया इसल्गा इस तो और आइक है फैमस मैस लेकिन आपने तो खुदी इसका दूद से अभिशन इस दिन भैस ने दूद्स ज्यादा दे दिया था उन्हें समझ नहीं आया कि क्या करें तो लाकर इसके सिर पर डाल दिया जाने दो आनात है न इस गाओं में दुर्योधन का किरदार निभाने को देर आओ तो उसे भी खराब कर रहा है जिसका ना धरम है ना जात है वो यहां दिना पौर्ण है यह क्या कहा आपने ? हम कि जात पात और धर्म नहीं होता वो करदार नहीं निबहा सकता इतनी बड़ी बात एक साथ्र परिक्षा है क्षा नहीं और होनी भी नहीं चाहिए यदि ईह जात की परिक्षा होती तो आपके पिताब ऑदर राज तुम्हारी जाथ कौन सी है तुम दूर किसी गाउं में चूरी करते हुए दस लोगों से मार खा रहे थे तब कलापरिशत की नजर तुम पर पड़िया तुम आकर उनके पैरों पर गिरे और जब उन्होंने अपमान किया तब सब की नजरों से बचकर तुम उनकी बहन के पैर तुम से करवारे उसका फाइदा उठाकर हमारी इस कला परिशत को ही हड़ापकर पागल कुत्तों की तरह हर रोज हम पर हुक्म चलाए जा रहे हो और हमीसे जाती पूछते हो और तो और घर की बेबस दासी का हाथ पकड़कर मार खाने वाले संसकार हीन इनसान गिरगिट की अनुसार बदलते तुम्हारे क्रित्य आज मुझे बताओ कि आखिर तुम्हारी जाती क्या है कि आपने तो कमाल कर दिया इस किरदार को आप ही ने भाईए जिसको जो सोचना है सोचने दो देख्यीं जोकेंदर जी मुझे ये सब पसंद नहीं हैं जबरदस्ती मत कीजिए प्लीज जाहिए आप मेरे बापा वही करते हैं जो सही होता है निकल जाए मैं तो आपको वह खड़ीन के लिक्विट करना था लेकिन यह अस्पाल वही की भी तरीका तो क्या जाने एसेंबली में कदम रखने के लिए अपनी बीवी को मारने वालाश खुद्त है तो पहले औरतों कर शात करने पRE aí है कि अरूर ना, भुला वांतु जो इपकता सोप्ज़वा को हमारे वह में जो आटे अलगुम्नवाक को मैं हुआ यह जो कि पमें जोगुम्ने ऐडा से अलगे जीए जो कि अलगे यह चीने ना, यहाजी अलगे बलांटन कि जाड़ा जोका एड़ा जागे पतास नहीं है जो अलगे ईड खुद को क्या समझते हो, सब को मार दोगे? चाहे वो गुनहेगार हो, या फिर बेकसूर इंसान हो, तुम्हें लगता है कि ये सब करके सब को बदल दोगे? देखो, अपने मन की बात करना तुम्हारी आदत है, और अपनी मर्जी का काम करना मेरी आदत है. तो इस आदत को छोड़ दो, तुम्हारे अंदर एक कला है, उसका सही इस्तमाल करो, ये लड़ाई जगडे से क्या मिलेगा? चाकुछुरी चलाने वाला सिर्फ गुंडा ही बन सकता है, पर एक कलाकार होना वर्दान होता है, और मैं तुम्हें उसी रूप में देखना चाहती हूँ, अपने मन की बात बोल देना मेरी आदत है, जिसको जो सोचना है, सोचता रहे. शारदा, इस दुनिया में मेरा कोई अपना नहीं है, इस बात का बहुत दुख होता है मुझे, लेकिन तुम से मिलने के बाद, अब ऐसा लगता है, जैसे मेरे पास सब कुछ है, खयाल रखने वाली मा, जिम्मेदारी बताने वाले पिता, प्यार बाटने वाली पत्नी, अगर तुम ये सब बन कर, मेरी जिन्दगी में आई तो मुझे परिवार मिल जाएगा, अपनी जान से ज्यादा प्यार करूँगा तुम्हें, तुम्हें ने तो कहा था ना, मन की बात बता देनी चाहिए, जिसे जो सोचना है, सोचने दो, अच्छा, मैं जाती है, कोई देख लेगा, कहाँ जा रहे है, यहाँ, लेकिन पिताश्री मैंने उससे वादा किया है, मैं यह कैसे कर, यह देखो कितना सुन्दर है, है न, मुझे नहीं चाहिए, चलो, हुआ है यह झाद शार्दा को माउथ कैंसर है तीसरी स्टेज पे है तुरंत इलाज करना होगा एक लाख रुपे जमा कर दीजे मैं कर दूंगा डोक्टर एक लाख रुपए परदे पर जब एक अभिनेता नाटक करता है तो तालियां बजाने के लिए हाथ उठते हैं लेकिन उसी अभिनेता पर मुश्किल आए तो मदद के लिए एक हाथ भी आगे नहीं बढ़ता इतनी मदद करने की शक्ति मुझे में न एक सेट जी है जिनको बेल नहीं मिली है अगर उसकी जगा तुम जेल जाओगे तो अपनी बीवी का इलाज करा सकते हो बोलो अब मैं चला जाओंगा पता नहीं तुम मुझे सुन पा रही हो या नहीं मैं जिन्दगी में कोई गलत किरदार निभा रहा हूं या कोई बड़ी गलती कर रहा हूं समझ में नहीं हा रहा है तुम्हारी कोक में पल रहा यह बच्चा और तुम्हारे सामने बैठा मैं हम दो मेरा तो सब कुछ सिर्फ तुम ही हो मुझे छोड़कर मत जाना मैं जी नहीं पाऊंगा मैं जाकर जल्दी लोटाऊंगा गिरी सुनो शारदा का ख्याल रखना शिवा जी तू बेफिक्र हो करके जा मैं हूँ ना उसका ख्याल लखने के लिए इस तरह किसे और के रूप में चेल किया मुझे धोका दिया गया दो दिन का नाम लेकर दो हफते बाद रिहा किया इस दुनिया में नहीं है इस दुनिया में नहीं है तुझे बताने की हमत नहीं हो रही तिसले शराब पी रहा था मुझे माफ करते शिवा शर्दान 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 हपिट गो है है अपर है उन्हाँ बॉत हेड़ा कि उन्हां ते दो हुआ है तुम्हारी बीबी तो नहीं बची लेकिन तुम्हारी बेटी जिन्दा है ये चाह रहा है तुम्हारी बेटी को बेचना चाहता था सुनिए भाई साब ये बच्ची ये हजार रुप्य दे के ले लिजिए लोगया क्या काई बच्ची को बेचेगा समीर से तुम्हारी बेटी को लेकर चले गए कौसा अनात अश्रम बताना गेरी झालार थे प्रॉटिय जो हुआ पिता और सुप्ट मेड़ा प्रफ। आज के दिन तुम हमें मिली थी इसका मतलब तुम्हारा जनम दिन है तुम्हारे जनम दिन पर तुम्हारे लिए एक स्पेशल गिफ्ट है तुम्हारी मा तुम्हारे पैदा होती ही यह मर गई हमें यह पता चला था और मेरे पापा जबान पर पापा का नाम मतला शराबी था वो शराब पीने के लिए वो तुम्हें बेच रहा था हम तुम्हें उससे छुड़ा कर लाएं अंकल मुझे पापा से मिल्ला है अभी क्यों भी मिल्ला है चलो बेटी बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब मा मुझे सब पता चलिया पापा बिल्कुल बुरे नहीं थे चिंदा मत कर बेटी मैं अच्छी तरह जानता हूं शिवाजी कहा मिलेगा मैं उसे अभी लेकर रहा हूं नहीं अंकल रुकी मैं भी चलती हूं चलो आओ जब भी तुम्हारे पापा को कुछ अच्छा नहीं लगता न तब वो यहीं आते ही वो जरूर यहीं होगा शांती से सोने भी नहीं जाता है उसका फोन तो सुच ओफ आ रहा है वैसे शिवाजी बच्चों को छोड़ कर कहीं नहीं जाएगा वो जहां भी गया होगा आश्रम तो आएगा ही चलो आओ अरे पर जब बाप बेटी मिलने ही वालत है तो शिवाजी को किनाप किया किस ने गायत्री मेहता गायत्री मेहता गायत्री मेहता ओम भूर भुवास्वाहा ओम तच्सवितुर्वरेण्यम भर्गोदेवस्यधीमही धियोयो नहा प्रचोदयात गायत्री मेहता बैट पीपल भी भगवान की पूजा करते हैं इसका लॉजिक मुझे आज तक समझ में ही नहीं आया भगवान बहुत भोले हैं राक्सस को भी वर्दान देते हैं आपके पास तो बहुत क्लैरिटी है लेकिन बाहर क्लैरिटी वाले कुछ लोग आये जो आपका इंतजार कर रहे हैं हमारे पास आपका आरिस्ट वारंट है वारंट के साथ आने से कुछ नहीं होता राजा क्लैरिटी चाहिए समझे कल जगदंबा सिंटर के पास एक जट बॉड़ी मिली है आज पास कुछ सुबूत भी मिले है पुस्ताश करनी है जो जो जब जब होना है सो सो तब तब होता है किसी जनम में पूर्णियों किये होंगे जो मेरे आतों मरा है जानता है उसको क्यों मारा मैंने तुझ जैसे के परिवारों को पालने के लिए आपकी बात मैं समझा नहीं में था सब यह थ्रीश्टार मगज का उप्योग कर मैंने किसी को मारा पूरी टीम आ गई एक ने पाउडर डाला दूसरे ने लाल चोक लेकर डेड बोडी के गोल गोल लकीर बनाई एम्बूनेंस ड्राइवर होटो लेने वाला पोस्मोटम डॉ चीरपाड करने वाली नर्स जूट को सच सच को जूट में बदलना और करता है सब चैनल बिके हुए चैनल और पेपर वाले इतने लोगों को मैंने रोजगार दिलवाया है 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 हां अने गांडा तुम अने अरेस्ट करेंस राजा तुम तो पूरे देश के बड़े बेटे ह पूरे भारत देश को नौकरी दिलबा रहे हो आई लव यू राजा एस याई तुम्हारी बीवी ने गहनों की दुखान से फोन किया है वाट्सप पे फोटो फेजा है देखके चूज कर लो सुनिया आपको वाट्सप किया है अरे पर इसके मोबाइल पे क्यों फोन किया तुम्हारी मेरी बात तो सुनिया फोन रखो सियाई साहाब आपकी धरम पत्नी ने हमें फोन क्यों किया यही सोच रहे हो ना इसमें कोई भी व्यापारिक संबंद नहीं है सिर्फ मानव संबंद है समझ सको तो समझ लो इस मैता मानव संबंद को खाकी कपड़े पेन के पोलिस का काम भी कर सकता है और बातरूम धोने का काम भी लाठी के जाड़ू इतारे विचारवन होचे कि चलता हूं में तजाब है थ्रिस्टार है घर आये मेमान को खाली आत नहीं भेजते हैं कोई गिफ्ट देकरी भेजते हैं यह अमारी परंपरा है ले तो जाजे अरे बावरे उसका कैरेक्टर तो कैरेक्टर लेस्ट मॉलेटीशन से भी वैंकर है वैसे उसने शिवा जी को क्यूं किड्नेप किया कि कौन हो तुम लोग इस जन जीवन जगत में जनता के साथ घूमने वाले जानवर है राजा मुझे यहां क्यों ले आये हो तुम कुछ नहीं राजा जैसे मिनिस्टर फॉरेंट ट्रिप पे जाते न वैसे तुम जेल ट्रिप पे जाते हो इसलिए लाए हैं मैंने शेखर को बोल दिया था कि मैं सब का बोलने से कोई नहीं मानता राज नितिक नेता ने जनता के प्यार लिए जीता है पैसो से नहीं जीता ये भी कोई नहीं मानता नेरी वात मानों कायात्री मेहता बहुत बड़े हैं उमें पसंड करते हैं उनकी बात मानों तुमारा इभला यहां तो बेंगहाए नुन आältि खुद हीका ने है हाँ वे? फोन लाइन चेक करें वो बेटा? जब जब जो जो होना है तब तब सो सो होता है आज जनम रोणा नू बंधन छे तेरी तरा मैं और मेरी तरा तू थोड़े मिलते जूलते हैं हम नाटक यार शिवा जी जस्ट फोर्टेन डेस तू अंदर मैं बाहर नहीं तो एह मेरे बच्चों को खत्रे में डाल कर मेरे राओत्र रूप को मजगा ये गायत्री मेता का हर रूप आतंका रूप है मौत शार्दा आश्रम के एर्दिगिर्द घूम रही है अगर मैंने अपना धेर्य खो दिया तो तू आश्रम खो देगा मैं बूरा नहीं लेकिन मेरे को सीधा भी मत समझना क्या समझना और क्या नहीं समझना ये तारे अविचारवानों छे अविष्ञू अविष्ट एक्षरा पटेल को मारने के लिए हॉस्पिटल में आग लगा कर पूरे 132 लोगों को मारा है गाहितरी महता ने इस केस से संबंदित सारे सबूत और CCTV फुटेज अल्रेडी कोर्ट में पेश कर दिये गये हैं थैंक यू यू और मा कसम बिल्कुल मेरे बास की कॉपी लग रहे हो बास की गर्लफेंड भी कनफ्यूज हो जाएगी 25 साल से चेस बेटी से दूर था उससे मिलने वाला था कि कायतरी महता बीच में आकिया है बिल तो जल्दी मिल जाएगी न अरे भाई साब खाली फिली टेंशन ले रहे हो सजा का तो चांस ही नहीं है मिस्टर गायतरी महता क्या आप गुनाह कुबूल करते हैं ये तो जुर्म है ही नहीं मिस्टर जस्टिस क्या कहा क्या 132 लोगों को मारना जुर्म नहीं है मिस्टर जस्टिस रामयन में राम और रावन के बीच लड़ाई हुई अभी उन दोनों में कोई एक मरता तो तो अच्छा होता लेकिन उन दोनों के बीच के युद्ध में वां यां कई लाखों सहिनिक मारे गए वैसे ही माभारत में पांडव और कवरों के बीच जगड़ा हुआ वो दोनों के जगड़े में कोई एक मरता तो कोई बात नहीं थी लेकिन उन दोनों के बीच के लपड़े में लाखों करोडों सहिनिक मारे गए इधर उधर note this point Mr. Justice मैं भी same to same हूँ अक्षरा पटेल को मारने के प्रोसेस में 132 लोग मारे गए अगर पुराणों में उन्होंने गलत किया है तो चलो मानता हूँ मैंने भी इधर गलत किया है जब उन्हें वहां सजा नहीं मिली तो मुझे यहां सजा कैसे मिलेगी अगर वो वहां भगवान है तो मैं इधर भगवान हूँ इसे सही समझना कि गलत समझना यह तमारे विचारवानों चत्स है इतना होने के बावजूद जिस आरूपी को पच्चतावा नहीं है उसे बाहर की दुनिया में आजाद छोड़ना बहुत खतरनाक है इसलिए मिस्टर गायतरी महता को मुझरिम घोशित करके इंडियन पीनल कोट की धारा 302 के तहट भासी की सजा सुनाई जाती है आप से सवाल पूछने है सुप्रीम कोट के सवाल नहीं उठा रहे नहीं सुप्रीम कोट में किसी तरह की अपील कर रहे भगत सिंग ने जैसे फासी को अपनाया था गायतरी मैता भी वैसा महान कार्य कर रहें तो क्या सूली पर चड़ेंगे औरे कौन जियेगा कौन मरेगा यूपर बाड़ाय विचारवान नहीं चलो सर इंटर्व्यों ओर इंटर्व्यों जुप्र मेरे बाद मनने के लिए ठेंक यू, ज़स्ट फूर्टेन देस्ट यूर्माइ ब्रदर प्रोम अनदर मदर भाइला बेस्ट आफ लुग मुझे ये कैदियों के कपड़े क्यों पेना रहे हो अलो कैदी को कैदी का कपड़ा नहीं तो कैशूट मिलेगा जोती आनकी एक जोक आला मैं रिमांड का कैदी आला जोती एक और जोक इसको तो कॉमेडी सरकस में जाना चाहिए तुम्हाला माहित नहीं का सुबह से सारे नियूस चैनल पर एक ही समाचर कॉपी पेस्ट हो रहें देखो भगा ना भगत सिंग ने जैसे भासी को अपनाया था गायत्री मेहता भी ऐसा महान कार्य कर रहें पिच्चर के विलंग की तरह डायलोग बोल रहे हैं देखा शामलाल क्या हो रहा है यहां आसी की सजा सुनके इनके तोते होड़ेगे सर जिलर सहब सुनों तुमसे बाहर जाओ येस राव बताईए सर मुझे धोका देकर फंसाया जा रहा है मैं गायत्री महता नहीं हूं शिवा जी हूं स्टेज आक्टर मेरे बच्चों को मारने की धंकी दे कर मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि तुम गायत्री महता नहीं शिवा जी हो क्या करें ये दुनिया पैसों के ही गुलाम है पैसा है तो हर एक चीज खरीदी जा सकती है नमस्ते सैर शिवा जी बात करना चाहता है विस यू अ हैपी डेट सिवा जी नहीं गायत्री मुझे इतना बड़ा दोका नहीं देना प्लीज एलाए रामायन एक औरत के रोने की वज़े से हुई मा भारत एक औरत की हसी की वज़े से हुई गायत्री महता को भासी एक लड़की के सबूत की वज़े से हुई कि जानता है वो लड़की कौन है तेरी सुपुत्री है कि येस योरॉनर मैं ख़द आई विटनेस हूँ आइसी हूं में अक्षरा पटिल को मारने के लिए इतना टेंशन काई को रहे बंठाई एक को मारें के तो मर्डर होगा सारे हॉस्पिटल को जला देंके तो हाथसा होगा बेटा इसी को कहते हैं गायत्री महता का दिमार कौन हो तुम लोग कड्री महता कौन है on a PayPal क्यों चलाना चाहते हो हां हुआ हाँ हँआ हसारी लोग मर जाएंगे ये जानतेयुए बढ़ बी इन्होंने Hog Papa चोटे बच्चे डॉक्टर और कई मासूमों की जांग गई है इसके पीछे चाहे जितना भी बड़ा आप्मी हो उसे छोड़िये कमन सजा मिल नहीं चाहिए मुंबई के बॉम ब्लाश्ट के पीछे किसका हाथ था ये पता करते हुए पोलिस का हाथ बाबा के गिरेबान तक गया तेरी बेटी ने जो गवाई दी उसके सुत्रधार का पता लगाते हुए मैं पकड़ा गया तेरे से डील करने के लिए इशेखर को हायर किया था अरे उसस लेकिन तूने बचा लिया उसे फिर ब्रेकिंग न्यूज मिला पता चला कि वो तेरी ही बेटी है तेरे और मेरे दोनों के प्लैन ने यूटन मार दिया तेरी बेटी मुझे फासी दिलवाना चाहती थी वही फासी अब तेरे को लगेगी गुजराती का असूल है जान समझोते से काम हो तर जगड़ा नहीं करना फासी उने तक गायत्री महता की तरह आराम से जी शीवाज जी के जैसा धमाल किया तो तेरी बेटी सास लेना बंद कर देगी मैं टेड़ा नहीं हो लेकिन सीधा भी मत समझ ना अभी मुझे सही समझ या गलत समझ इतारे विचारवानोच कि यह क्या गायत्री जी शीवाजी की बेटी से शीवाजी के भेश में मिलोगे इतना रिस्क यूं ले रहे हो राजा वकेल अगर बाप ना दिखे तो पहले दिन दुखी होगी दूसरे दिन सोचेगी तीसरे दिन ढूंडेगी ढूंडने के बाद जेल में गायत्री मैता नहीं उसका बाप है जब छोकरी को ये पता चलेगा तो वो इमोस्नल हो चाहेगी उसे मार देते है राजा जब तक छोरी जिंदा है तब तक शिवा जी अमारी बात माने का मचली पकड़ने के लिए चारा डालना पड़ता है मचली फंस जाएगी चारा डालते रहो एक बार मचली फंस जाहें फिर काट डालेंगे उसे राजा वॉट एठोट आई लव यू गायात्री शिवा जी नू रोब बनाओ वकेल मेरे वहां जाने से पहले सारे सबूत मिट जाने चाहिए वो ए टकले तरह बॉस का है अंदर है बस बस कहीं रोब दो शेकर तुम्हें पता है शिवा जी कहा है लगता है आपकी किस्मत खराब है कि आप खुद ही मौत के करीब आ गए वेड़िया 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 पापा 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 मैंने आपको बहुत गलत सब्जाब पाप्र रेली सौरी मुझे माहम कर डीजे पापा अब मैं आपको कभी खोनर नहीं चाहती है कि घबराओ मत बेटी तुम्हारी सिक्यारिटी के लिए थांक्यू पापा थांक्यू बेटी इसी दिन का तो अच्छी सालों से इंतजार कर रहा था मैं प्रसाद अंकल आपको ढूंड रहे थे मिला था मुझे मैंने उसे किसी काम से बेजाएं आव बिटा मैंने सुना तुम अमरीका जा रही है क्या मैं भी तुम्हारे साथ चलूं बिटा ये भी पूछने वाली बात है आप अब मेरे साथ ही रहेंगे मैं जहाँ चलूंगी वहाँ चलेंगे क्यों शिवाजी मुझे बुलवाया था अपना जुर्म को बूल करने के लिए 25 साल पहले परिवार को बचाने के लिए रास्ता चुना जैसे बेटी मिली सोचा सारे बुरे काम छोड़कर उसके साथ जिंदेगी बिताऊंगा लेकिन उस गायत्री महता से मेरी बेटी और आश्रम के बच्चों को बचाने के लिए ये रूप लेना पड़ा जिस बेटी औ साथ और शेखर दोनों को मार दिया अब आपका बच्चना मुश्किल है जवाजी कि क्या तो मेरी एक मदद करो कि श्रिष्टा और याओ माइघाट अरे ये तक को निबाला लाकर उसे छीन रही हो पाणी में इंट्रस आने वाला था कि रोग दिया उसके आगे बताव नक्या हूँ यहां इतना ही जानती हूं क्या इतना ही जानती हो क्या आप मेरी मदद करेंगे मदद करेंगे यू नहीं करूंगा चाहो तो पुरी आफिस की मदद ले लेकिन बताओ तो शिवा जी ने तुम्हें क्या का तुम देंजर जोन में कदम रखने वाली हो अपना ध्यान रखना है कि मैं शीवा जी बनकर आया हूं क्या ये बात प्रेस को पता चल गई हूँ मेरी बेटी की चांद खत्रे में है जाइनलिस्त के भेस में खुनी भी आ सकते हैं अगर आपको इंटर्व्यू चाहिए तो कोई एक आ जाए शीवा जी आप एक महान स्टेज आर्टिस्ट हैं आपकी बेटी एक बहुत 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 लड़की है गायतरी महता जैसे क्रिमिनल को सजा दिलवाने में आपने बहुत मदद की हैं अगर तुम भाग गई तुम अपने पापा को बचा सकती हो इतना ही नहीं तुम्हारे अ तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यही मेरे असली बापा है समझी देखे ना पापा यह कह रहे हैं आप शिवाजी नहीं गायतरी महता है मीडिया वाले जो भी दिखाते हैं लोग उससे सच मान लेते हैं इसलिए आपको गायतरी महता बताकर हसाना चाहते हैं ताकि उसकी जगे आपको जेल हो जाए पापा जाओ अपनी गाईत्री महता से कहगो हम इतने बेवकूफ नहीं है यर्नलेस्ट श्रेष्ठा श्रेष्ठा पच्छिस साल पच्छिस साल बाद मैं अपनी बेटी से मिलाओ इसके भविश्य के लिए पढ़ाई के लिए हम अमरीका जाने वाले इस वक्त हमें परेशान करके हमा आखिर मीडिया के जरीए अपनी बेटी को बचाने का अच्छा प्लैन बनाया था लेकिन वर्काट नहीं हुआ आखरी बॉल भी मिस हो गई हांसी से पहले अपनी खाईश मांग लो शामलाल आखरी इच्छा पूछ लो इससे अलो इच्छा बता दो अब्दुल की बिर्यानी खाऊगे देश पांडे का जोनखा बाकर या गुपता चना भंडार से पाणी पुरी मंगाऊं मला सांगा हो बस एक इच फोन में जेल डिलूरी हो जागा एक एसमस भेजना है यह जोती इसको मैसेच करना है आखरी स्टूपिद फ़ेज नहीं कर लघ काड़ेस कि अपना अखरी खुईश बताई है गाहितरी म्हताने कोशिश करने का दावा किया है अधिकारियों ने यह इसकी आखरी जीक है उसने कोट के फैसले का सम्मान किया है तो इंसानियत के नाते शिवा जी को उसकी आखरी खोहिश पूरी करनी ही जाएगा शिवा जी गायतरी महता की आखरी इच्छा पूरी करेगा तो ही महान कलाकार कहलाएगा आपके नाती जब गुम हो गई थी, तब उसे शिवाजी ने ही बचाया था पापा, वो बहुत अच्छे इंसान है अपनी आगरी इच्छा शिवाजी का नाटक देखने की चाहत रखने वाले गायतरी महता को सोशल मीडिया से सपोर्ट मिल रहा है वाट्साप, फेस्बुक, इंस्टाग्राम के जरिये शिवाजी को लोग रिक्वेस्ट कर रहे है वकेल, मेरे प्लेस में उसे रिप्लेस कर दिया मुझे उसकी जगे लाने के लिए शिवाजी का नाटक मेरी समझ में आ गया है आज ही अमेरिका का टिकेट बुक कर राजा, तुम सूपर हो गायत्री महता हमें शांती से जीने भी नहीं देगा पापा चलिए हम अमेरिका चलते हैं ठीक है बिटा प्रसाद के आने तक बच्चों का ध्यान रखना हो साहिब तुम कार में बैठो बिटा बाई मुझरिम चाहे जितना भी क्रूर हो उसकी आखरी ख्वाइश पूरी करना इनसान का धर्म है फिर भे उनकी ख्वाइश बिना पूरी किये विदेश जाने वाले हैं शिवाजी गैत्री महता की आखरी ख्वाइश पूरी करो कि अधिए कि अधिए कि अधिए जवाब दीजिए पर्मिशन मिल गई है आप वहां जाकर परफॉर्म कर सकते हैं देखें हैं इस वक्त मेरे पापा ऐसा कुछ भी नहीं करने वाले आप चलिए पापा साब गाहित्री मेहता की आखरी ख्वाईश पूरी करके साबित कर दीजिए कि आप अभिनेता के साथ अच्छे इंसान भी है ये शिवाजी बच्पन में जब पूछते थे कि तुम्हें खाना चाहिए या बेकप तो तुम्हेशा कहता था कि तुझे बेकप भी चाहिए और आज जब यहां एक इंसान की जान जा रही है जो तेरा नाटक देखना चाहता है ऐसे में तू अमेरिका भाग रहा है एक चीज तो पकी है तू हमारा शिवाजी नहीं हो सकता पापा अगर आपने इन सब की इच्छार पूरी नहीं की तो आप इनकी नजरों में बुरे हो जाएंगे पापा और मैं ऐसा नहीं चाहते प्लीज पापा एक आखरी बार मेता साब मुझे पर आप पूरा भरोसा रखिए डरने की कोई बात नहीं मिलकर शिवाजी का कल्यान करते हैं अब लग रहा है कि यह हमारा ही शिवाजी है पापा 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 अब आप वोट परफॉमंस अभी निता की बैटी हो ना सेम डी एने वंडर फो कि अश्रेश्टा बच्चों पर कोई खत्रा नहीं आए इसलिए मैंने रोडली भी हेव किया शॉरी माना के तुम बाप बेटी का कॉन्फिडन्स जबर जस्त है लेकिन बचोंगे कैसे जोती सास बहुसे भी बड़ा ड्रामा चल रहा है यह जेल मेरा गेश्टा उस है और जेलर मेरा वोच्मेन मेरे पास पावर है मैन पावर है और मनी पावर है हर मिनिस्टर मेरी जेब है तेरे पास क्या है इसके पास अच्छा है आपकी नाती जब गुम हो गई थी तब उससे शिवा जी नहीं बचाया था पापा ये बहुत अच्छे इंसान है शिवा जी भगवान से कम नहीं है अपनी बेटी को ढूनते ढूनते कई लापता बच्चियों को उनके माबाप से मिलवाया है इसने ऐसे लापता बच्चों में मेरी नातीन भी थी इन बाप बेटी को मिलवा कर मैं इस अच्छे इंसान का करजा उतारना चाहता था फासी के फंदे पर शिवा जी नहीं तू चड़े का गायतरी महता डेके में टू कस्टड़ी गे उन्टाग जेलर सहाब मुझे और मेरी बेटी को बचाने के लिए आपका धन्यवाद मैंने तुम्हें नहीं बचाया है शिवा जी तुम्हारे कर्मों ने तुम्हें बचाया है थिर्णे तुम्हें इन्टाग क्मझे तुम्हारे क्ष्क्रण का थत्ताग उन्टाग थ постत? ख formation सिपाईयों पेट अंदर सिना बाग समझ ही नहीं आ रहा कौन शिवाजी है और कौन गायत्री डाउन या आम्स गो बैग बाब बाब झाल झाल लो वेग, सिवा जी की हैर स्टाइल की थरा, मेरा हैर काट कार, ओरीजिनल छे, अंकल, प्लीज मेरे पापा को बचा लीजे, प्लीज अंकल, कैसे बचाओं बेटी, दोनों एकदम सेम तु सेम है, क्या तुम अपने पापा को आइडन्टिफाई कर सकती हो, जयत्वतप्रविप्प्रमत्रमत्भुजंग मस्थुर, थगत्थगत्विनिर्कमत्गरालपालःव्यवाद् धिमिथ्थि मिथ्ध्वनन मृदंग तुम्ग मंगला, ध्वनेक्रमा प्रवर्टित प्रचल्ड तांध वस्शिवः वूम नमस्षिवाया, अंकल, यहीँ मेरे पापा है, वोगाईत्री महता है. ISुट हैं! प्रपुल्लनेलपंकजप्रपंचकालिमच्छता विदंभिकंथकंथरारुचिप्रबंथकंथरां अंघछिवाया!!! अम्हाँ शिवाया ओम्हाँ शिवाया ओम्हाँ शिवाया मेटा आणे कहाँ रक्तनो बन्धन करें शिवाया आणे कहवाय यहां क्या हुआ शामलाल मी समझ लो आखरी इच्छा पूरी करने शिवा जी जेल आया था उसे फसा कर भगाने की कोशिश करने वाला गायतरी मैता पुलिस के हादों मा रागी तुम्हारा प्रमोशन पक्का है थेंक्यू साहिब जोती प्रमोशन हो गिया तुम्हारा अब मैं कभी अनाथ नहीं हो सकता